हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही आसानी से बनने वाला पालक पनीर की रेसिपी। चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें पालक को बस एक मिनट के लिए उबालना है। जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाए तो फ्लेम को ऑफ़ कर दें। देखिए पालक में एक उबाल आ गया है। बस अब हम इस समय फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम पालक को निकाल के छन्नी पे रख लेंगे, या फिर आप इसे ढक्कन से ढककर सारा पानी पसा लें। गर्म पानी में से पालक को निकालने के बाद इसके ऊपर ठंडा पानी डाल दें। इस तरह करने से ग्रेवी का कलर एकदम हरा आता है। ठंडा पानी डालने से ये थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। अब इसे जार में डाल दें। थोड़ा सा इसमें पानी मिला लें। एक इंच अदरक और दो पीस साबुत लहसुन को छील लिया है मैंने। एक टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट कर मिला लें। नौ दस पीस काजू को मिला लें। अब इन सभी चीज़ों को बारीक पीस लें। पैन में दो चम्मच के करीब तेल डाल दें। आधी चमची शाही ज़ीरा, दो पीस हरी इलायची और दो पीस हरी मिर्च को मिला लें। थोड़ा सा इन सभी चीज़ों को चटर पटर करने दें। अब एक प्याज को बारीक काट कर मिला लें। प्याज को हमें हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करना है। इस समय फ्लेम को लो कर लें और कुछ पाउडर मसालों को मिला लें। आधी चमची हल्दी पाउडर, एक चौथाई चमची लाल मिर्च पाउडर, आधी चमची ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चमची काली मिर्च पाउडर, आधी चमची घर का बना हुआ गरम मसाला पाउडर। अब सभी मसालों को प्याज के साथ मिलाते हुए बस बीस तीस सेकंड के लिए पका लें। अब पिसे हुए पालक को मिला लें। थोड़ा चला लें इसे। जार में थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिला लें। इस समय फ्लेम को मीडियम कर लें। स्वाद के अनुसार नमक मिला लें। ग्रेवी में जब हल्का सा उबाल आने लगे तो पनीर को मिला लें। ये 200 ग्राम पनीर है जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। पालक के साथ मिलाते हुए इसे मिक्स करें।
इसे ढककर पाँच छः मिनट के लिए पकने दें। बीच में एक आध बार चला लें। पनीर को पकते हुए छः मिनट हो चुके हैं। चला लें इसे। पालक पनीर की ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रहती है और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी। तो इसे हम इसी तरह का रखेंगे। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। आपके पास अगर क्रीम हो तो इसमें मिला लें। मैं दूध की मलाई को फेंट कर मिला रही हूँ। घर में अगर झटपट बनाना हो तो आप मलाई का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। एक मिनट के लिए इसे और पका लें। तो देखिए, यहाँ पे हमारी पालक पनीर रेडी हो चुकी है। इस समय आप फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। आप इसे रोटी, पराठा, नान या दाल चावल के साथ खा सकती हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Okay, bye.